अलो एब्रिवान वेलकम टू जीके टुडे इस आरजू ककड इस पटिकिलर सेशन में जो टॉपिक में आपके साथ डिसकस करने जा रही हूँ वो है भ्रमोज मिसाइल मैनुफाक्टरिंग यूनिट ये कैसी मिसाइल है जो इंडिया और रशिया जो है मिलकर बेसिकली इस पर काम कर रहे थे अब रिसेंटली जो न्यूज में बात आई है वो ये है कि भ्रमोज एरो स्पेस क्रूस मिसाइल मैनुफाक्टरिंग यूनिट लखनव में इनॉग्रेट किया गया है जहां पर ये जो मिसाइल है यहां बनाई जाएगी अब इसमें इंडिया और रशिया का दोनों का ही पार्ट है तो अब इसके बारे में और जानेंगे क्योंकि रशिया जो है स्ट्राटेजिक पार्टनर है इस पर्टिकिलर ओकेजिन में और उन्होंने वी ऑल्सो सपोर्टेड डिफेंस मिनिस्टर दी न्यूक्लियर और अदर मिलिटरी डेटरेंस ऑफ इंडिया तो प्रिवेंट एक्सटरनल थ्रेट्स ब्रहमो मिसाइल प्रोजेक्ट एक ऐसा प्रोजेक्ट है जैसे कि मैं आपको बता रही हूं जिसकी मैनुफाक्चरिंग में इंडिया और रशिया दोनों को परेट कर रहे हैं तो ब्रहमो मिसाइल के बारे में जाने तो एक मीडियम एक दोनीचिंद रामजेक्ट सूपर सोनिक क्रूज मिसाइल है जिसे आप लैंड से भी और श्पि ही और ऋुकर फास्टेस्ट सूपरस्वनीक क्रूज्श मिसाइल वर्ट में में वन फ तव फास्टेस्ट और यह मिसाइल एक जॉइंट वेंचर है बिट्वीन दीवशिया अब यह जो मैं आपको बता रही हूं ना यह ब्रह्मोज एरोस्पेस मैनिफाक्टरिंग उनिट जो लखनव में इनोग्रेट किया गया है अब यह जो यूनिट है यह जॉइंट वेंचर इसमें भी बेसिकली जॉइंट वेंचर है जो कि रश्या और इंडिया का दोनों है दो उए जैसे कि मैं आपको बताया l檐 से भी लॉंच हो सकती है शुप से भी लॉंच हो सकती है नहीं कि अभी तक छिप से ही हमने इसको लॉंच किया है सर्विस के अंदर positively में एर लॉंच variant जो है ब्रह्मोज का appear हुआ और वो service के अंदर 2019 में ही enter हुआ है, hypersonic version missile का ब्रह्मोज 2 वो भी development में है speed इसकी March 7-8 है and missile is likely to be ready for testing by 2024 तो ये ब्रह्मोज की कुछ characteristics है, अब इस project का एक significance है कि इस project से 5500 fresh job opportunities वो भी create होंगी जब यहाँ पर में बनेगी, तो MTCR क्या है missile technology control regime अगर आपको पता हो यह क्या कहता है, यह basically कहता है कि you need to इसके अंदर क्या होता है, to limit the proliferation of missiles इसकी बात करता है यह particular regime जिसमें इंडिया भी इसका एक member है 2016 का, तो यहाँ पर इस partnership में इंडिया और रशिया, they are planning to develop this new generation of Brahmo's missile जिसका range 800 km प्लस रहेगा और इसकी एक capability है कि वो projected target को hit कर सकता है और बिल्कुल pinpoint accuracy रहेगी तो इस project का अपना significance है और यह supply chain है जिसमें 10,000 more employment जो है it will create तो यहाँ पर employment भी होगी इंडिया रशिया की और partnership strong होगी missile के बारे में बताया MTCR जो यह है missile technology control regime जिसमें इंडिया एक member भी है उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर अब इंडिया और रशिया ने क्या plan किया है 2016 में MTCR आया and every associated information मैंने आपके साथ share की है I hope आपको session अच्छा लगा